सो हेलो गाइज़ आज की इस वाली वीडियो में हम करने वाले हैं जी यानी कि हिस्ट्री यानी कि हमारा Generic Elective की फर्स्ट यूनिट। ये वन शॉट होने वाला है जिसमें मैं आपको पूरा ब्रीफ इंट्रोडक्शन देने वाली हूँ दिल्ली के बारे में, यानी कि जो हमारी इसकी फर्स्ट यूनिट होने वाली है उसका पूरा इंट्रोडक्शन होने वाला है। तो इसमें दिल्ली जो है सबसे पुरानी राजधानियों में से एक है और सबसे पुराने शहरों में से भी एक है। पांडवों की राजधानी कहलाती थी दिल्ली, जिसे पहले इंद्रप्रस्थ के नाम से जाना जाता था और इंद्रप्रस्थ को इंद्र की राजधानी अमरावती के नाम से भी देखा गया है और माना जाता है। दिल्ली को कई बार बनाया गया और नष्ट किया गया, इसका पुनर्निर्माण होता रहता है, है ना। यह महत्वपूर्ण राजनीतिक केंद्र रहा है शुरुआत से ही और अधिकांश इतिहासकारों के द्वारा दिल्ली को स्थापना, जो दिल्ली की स्थापना है वो तोमर वंश के अनंगपाल तोमर ने की थी और जो उनकी मृत्यु के पश्चात जो दिल्ली थी वो चौहानों के अधीन हो गई थी और जो चौहानों की राजधानी है वो है अजमेर। तो दिल्ली उनके अधीन हो गई थी। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, ग्यारह सौ बानवे में मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान को हराया, तराइन के युद्ध में हरा दिया गया। उन्होंने दिल्ली पर कब्जा कर लिया और बारह सौ छह में दिल्ली सल्तनत की नींव रखी गई। आगे हम देख सकते हैं कितने वंश होते हैं टोटल। टोटल पांच वंश होते हैं दिल्ली सल्तनत में, गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश और लोधी वंश, और इनके टाइम पीरियड भी लिखे हुए हैं। सब बात करते हैं लोधी वंश की। लोधी जो था उसको बाबर ने हराया था। यह दिल्ली का अंतिम सल्तनत हुआ करता था, मतलब अंतिम सल, जो एंड का सुल्तान था वो साबित हुआ। और पंद्रह सौ छब्बीस में पानीपत की लड़ाई के बाद, बाद मुगल साम्राज्य की नींव रखी गई। बाबर ने सत्ता संभाली, मुगलों ने आगरा को अपनी राजधानी बनाया। इसके बाद बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, इस तरह से मुगल साम्राज्य चलता रहा। ये पूरा वन शॉट होने वाला है। I hope आपको इसमें सब चीज क्लियर हो जाएंगी। सिक्सटीन थर्टी एट में शाहजहां ने पुरानी दिल्ली की दीवार का निर्माण किया। उसके बाद में यह शहर उनकी स्थायी गद्दी बन गया, मतलब स्थायी रूप से यही उनकी गद्दी बन गई। मुगल साम्राज्य के अंतिम शासक बहादुर जहां ज़फर द्वितीय थे। आगे अंग्रेजों ने अठारह सौ तीन में दिल्ली पर कब्जा किया, जिसमें शाह आलम द्वितीय थे। उसके बाद ब्रिटिश सरकार की सर्वप्रथम, जो ब्रिटिश सरकार ने जब सर्वप्रथम राज करना शुरू किया था तो उन्होंने कोलकाता को अपनी राजधानी माना था। स्टार्टिंग में वे दिल्ली को राजधानी नहीं मानते थे, वे कोलकाता को अपनी राजधानी मानते थे। उसके बाद उन्होंने उन्नीस सौ ग्यारह में दिल्ली को अपनी राजधानी बनाया। और दिल्ली जो है पुराने काम टाइम से ही, यानी कि प्रागैतिहासिक काल से ही मानव आबादी का स्थान रहा है। आपको पता है दिल्ली शुरुआत से ही दिल्ली में बहुत सारी जनसंख्या रहती हुई आई है और आज के टाइम पे भी बहुत ज़्यादा जनसंख्या रहती है।
उस समय के पत्थर के उपकरण दिल्ली के कई स्थानों पर मिले हैं। मोस्टली यानी कि विशेषतः दिल्ली के पहाड़ी चट्टाने जो कि फरीदाबाद के अंगनपुरा से प्राप्त हुए हैं। इसी प्रकार उत्तरी हड़प्पा के अंश भोरगढ़ जो कि उत्तर दिल्ली में नरेला के पास है और मंडोली जो कि नंदनगरी के पास है। पूर्वी दिल्ली में पाए गए तुरंत यह प्रारंभिक इतिहास के बारे में बहुत कम बताते हैं। पुराने किले की जो खुदाई थी, पुराना किला हम दिल्ली के लाल किले को ही पुराना किले के नाम से जानते हैं। उसकी खुदाई 1955 से 1917 में की गई थी, दो बार की गई थी, उसके बाद 13 से लेकर 14 के बीच में करी गई थी। तो तीन बार टोटल खुदाई की चुकी, की जा चुकी है। उसके बाद भी जो किले के बारे में जितनी भी रिपोर्ट आज तक मिली है और जो भी पता चली है, वो बस पता ही है, उसके बाद इसे प्रकाशित नहीं किया गया है। और जो उपिंदर सिंह ने उन्हें इसकी अपनी पुस्तक की एक रचना की है, जो कि है प्राचीन दिल्ली में पत्थर के औज़ार। तो उन्होंने प्राचीन दिल्ली में इसकी क्या कहते हैं, अपनी पुस्तक लिखी है, जिसमें पूरा बताया गया है दिल्ली के बारे में, दिल्ली से लेकर राजपूतों तक के बारे में बताया गया है। प्राचीन मिट्टी के बर्तन, मूर्ति, मूर्तिकला, साहित्य और स्थानीय परंपराओं के प्रमाणों को एक साथ बताते हुए दिल्ली के पाषाण युग से लेकर राजपूतों के समय तक का पता लगाया है। उन्होंने बताया कि इतिहास सिर्फ़ मौखिक रूप से कहानियों के द्वारा बताया गया है, लिखित कोई ग्रंथ नहीं है। आगे हम बात करेंगे दिल्ली का भौगोलिक क्षेत्र। प्राचीन काल में दिल्ली का भौगोलिक क्षेत्र अभी तक अस्पष्ट रहा है, परंतु ऐतिहासिक काल के दो व्यापार मार्ग थे, उत्तर और दक्षिणी। सहायता से हम यह कह सकते हैं कि दिल्ली क्षेत्र की बस्तियाँ उत्तर भारत के अन्य प्राचीन बस्तियों जैसे मथुरा, तक्षशिला, वाराणसी, श्रावस्ती और कौशाम्बी के साथ अच्छी तरह से जुड़ी हुई थी। यमुना नदी से सहायता मिलती थी, पानी की आसान पहुँच हो जाती थी। पुराने व्यापार मार्ग पर शहर के राजनीतिक स्थान ने दिल्ली की बस्तियों को फलने फूलने में काफ़ी ज़्यादा मदद की। आगे बात करते हैं दिल्ली एक ऐतिहासिक शहर के रूप में। दिल्ली का इतिहास उतना ही पुराना है जितना कि महाभारत के पुराण या फिर उनके अनुसार इंद्रप्रस्थ पांडवों की राजधानी थी, जो आज के समय में दिल्ली के नाम से जानी जाती है। लेकिन दिल्ली को एक ऐतिहासिक रूप में ग्यारहवीं शताब्दी के मध्य में देखा गया, जब तोमर वंश के राजा अंगपाल ने दिल्ली के, दिल्ली में लाल कोट नगर बनवाया, जो कि वर्तमान में कुतुब मीनार के आसपास का क्षेत्र है, उसे लाल कोट नगर कहा जाता है। जो भी कुतुब मीनार बना है ना, जहाँ पे उसके आसपास का क्षेत्र इसके नाम से जाना जाता है। आगे बात करते हैं इस बॉक्स में जहाँ लाल कोट लिखा है। लाल कोट के उत्खनन का कार्य उन्नीस सौ सत्तावन से इकसठ के बीच हुआ। बाद में 1991 से 1995 के बीच में किया गया, जिसमें मिट्टी के बर्तन, मूर्तियाँ, तांबे के सिक्के, टेराकोट से बनी मूर्तियाँ, कीमती रत्न सहित अन्य कई पुरावशेष मिले। उपिंदर सिंह के अनुसार यहाँ दो संस्कृतियों की पहचान की गई, राजपूत और सल्तनत। राय पिथौरा किला लाल कोट की तुलना में बहुत बड़ा है। तोमर वंश के बाद चौहानों ने दिल्ली में निर्माण कार्य करवाए, जिसे फारसी स्रोत में किला ए राय पिथौरा के नाम से जाना जाता है। राणा सफवी ने अपनी पुस्तक Where Stone Speak Historical Trails in Mehrauli में उल्लेख किया है कि अगर दिल्ली में एक जगह है जो हज़ार वर्ष के इतिहास का अनुभव कराती है, जो कि लाल किला है। उन्होंने यह भी कहा है कि लाल कोट दिल्ली का मूल लाल किला था, जिसे आज हम रेड फोर्ट या उसके पहले नाम किलाए मुबारक के नाम से जानते हैं। आगे बढ़ते हैं। सीरी की स्थापना खिलजी वंश के शासक अलाउद्दीन खिलजी ने करवाई थी। इसके साथ साथ हौज खास का भी निर्माण करवाया था। हौज यानी कि जलाशयों का निर्माण करवाया था, जिसे हौज खास के नाम से जानते हैं, जो कि आज वर्तमान समय में ग्रीन पार्क के पास मौजूद है, ताकि आसानी से पानी की कमी को पूरा किया जा सके। अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था हौज खास का निर्माण। उसके बाद तुगलकाबाद की स्थापना गयासुद्दीन तुगलक ने करवाई थी। और जो दीन पनाह था, उसकी जो क्या कहते हैं, स्थापना हुमायूं ने करवाई थी। जहांपना नगर मोहम्मद बिन तुगलक ने करवाया था और फिरोजाबाद जो था वो कि फिरोज शाह ने करवाया था। I hope guys आपको इस वन शॉट वीडियो में सब कुछ समझ आ गया होगा, पूरा दिल्ली का इंट्रोडक्शन और ये पूरा जो पहली यूनिट है हमारी इसी चीज़ पे डिपेंड है। बस इन्हीं चीज़ों को आपको एलोबरेट करके लिखना होगा और कुछ नहीं, दैट्स इट.